हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल झारखंड एजुकेशन में। फ्रेंड, झारखंड उत्पाद सिपाही भर्ती 2022 का विज्ञापन जो है कि जारी कर दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो भी आप लोग को प्रोवाइड किया है कि कौन-कौन से लोग जो है कि आवेदन कर सकते हैं, क्या सिलेबस रहने वाली है, किस तरह से जो कि चयन प्रक्रिया होने वाला है। तो सारा इन्फॉर्मेशन आप लोग को उस वीडियो के माध्यम से दिया गया है। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप जो है कि उस वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट का यह कमेंट आ रहे थे कि जो स्थानीय निवास प्रमाण पत्र होगा या फिर जाति प्रमाण पत्र जो होगा उसका डेट क्या रहने वाला है। तो इसी के बारे में आप लोग को इस वीडियो के माध्यम से पूरे आसान शब्दों में समझाने वाला हूँ, पूरी जानकारी देने वाला हूँ। और यह जो वीडियो है S T, S C, O B C, E W S और जनरल कैटेगरी, ऑल कैटेगरी के लिए जो कि यह इम्पोर्टेंट है, बॉयज़ गर्ल्स सभी के लिए। तो वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक देखिएगा।
फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल में नए होंगे, पहली बार विजिट कर रहे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे ताकि आगे इस तरह का जो भी वीडियो जाएगी उसकी नोटिफिकेशन जो है कि आप तक पहुंच सकेगी। तो फ्रेंड्स, जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं कि Caste Certificate जो कब का होना चाहिए और रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जो कब का होना चाहिए। तो सबसे पहले आप लोग को बता दें फ्रेंड्स, यदि आप झारखंड के कैंडिडेट हैं और किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको जो कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट देना अनिवार्य है। आप यदि जनरल कैटेगरी वाले से हैं तो जनरल वालों को भी देना है, ठीक है। अब यहाँ पे बात आता है कि जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट वह कब का होना चाहिए और Caste Certificate. तो सबसे पहले मैं यहाँ पे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट की बात करता हूँ जो ऑल कैटेगरी के लिए है, सभी वर्ग के लिए यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आप लोग आपके सामने कुछ डेट लिख रहा हूँ। जैसे यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा 2 जून 2016, ठीक है, 2/6/2016, आप इसे ध्यान रखिएगा। इस डेट के बाद यदि आपके पास, सबसे पहले याद रखिए कि इस डेट के पहले आपके पास किसी भी अथॉरिटी का अथॉरिटी का यदि आपके पास स्थानीय निवास प्रमाण पत्र है तो वो वैलिड नहीं होगा। आपके पास डीसी का हो या फिर एसडीओ का हो या फिर सीओ लेवल का, इस डेट से पहले का यदि हो तो वो आपका मान्य नहीं होगा। लेकिन यदि आपके पास इस डेट से 2 जून 2016 से लेकर इस डेट के बाद और इस डेट के बाद, इस डेट से और इस डेट के बाद यदि आपके पास एसडीओ लेवल का है, ठीक है, एसडीओ लेवल का है या फिर डीसी लेवल का है तो वो आपका वैलिड होगा, ठीक है ना। यानी ये डेट से पहले किसी भी अथॉरिटी का है तो वह वैलिड नहीं होगा, लेकिन इस डेट के बाद यदि आपके पास एसडीओ या डीसी लेवल का है तो वह वैलिड होगा। ये डेट आप याद रखिएगा। और एक डेट आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ 19 जुलाई 2019, ठीक है, 19 जुलाई 2019 तथा इसके बाद, ठीक है ना, 19 जुलाई 2019 तथा इसके बाद यदि आपके पास सीओ लेवल का है, जो अंचलाधिकारी होते हैं, ब्लॉक लेवल से जो बनता है सर्कल ऑफिसर, इनके पास का यदि आपके पास स्थानीय निवास प्रमाण पत्र है तो वह वैलिड होगा, ठीक है ना, वैलिड होगा। ले और इससे पहले यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वह वैलिड नहीं होगा। इस पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा, इससे पहले यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वैलिड नहीं होगा, और ये डेट से लेकर के अब तक यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वो आपका वैलिड होगा, ठीक है ना। और यहाँ पे इस डेट में यदि आपके पास एसडीओ या डीसी लेवल का भी है तो वो भी चलेगा, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे दो डेट याद रखिएगा फ्रेंड्स, मैंने आप लोग को दो डेट बताया, 2 जून 2016, ठीक है, 2 जून 2016, और एक डेट मैंने आप लोग को बताया उन्नीस जुलाई 2019, ठीक है, 19 जुलाई 2019। यहाँ पे मैंने आप लोगों को क्या बताया फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग को यही बताया गया कि इस डेट के पहले यदि आपके पास है किसी भी अथॉरिटी से तो वह वैलिड नहीं होगा, लेकिन इस डेट से लेकर के अब तक, अब तक ना, यहाँ देखिएगा, अब तक यदि आपके पास एसडीओ लेवल का है, ठीक है, या फिर डीसी लेवल का है तो आपका निवासीय प्रमाण पत्र जो है कि मान्य होगा। लेकिन इस डेट से पहले आपके पास यदि सीओ लेवल का रहेगा तो वह मान्य नहीं होगा। सीओ लेवल का मान्य कब से होगा, ये डेट देख रहे हैं यहाँ पे मैं जो लिखा हूँ, इस डेट से लेकर अब तक, इस डेट से लेकर के अब तक यदि आपके पास सीओ लेवल का भी है तो वह मान्य होगा, ठीक है ना। यहाँ पे याद रखिएगा, अभी भी आप यदि आप बना रहे हैं, जैसे कुछ लोग पूछेंगे कि मेरा जो सर्टिफिकेट है वह 2020 का है और एसडीओ लेवल का है, मान्य है कि नहीं, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा, अब तक यदि आपके पास एसडीओ और डीसी का है तो वो तो मान्य है ही, लेकिन इस डेट से यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वो भी मान्य रहेगा, ठीक है। तो आई होप यहाँ पे आप लोगों को डेट के बारे में जानकारी मिल गया होगा, क्या डेट है, ठीक है। सभी वर्ग के लिए यह जो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है यह सभी वर्ग के लिए है। जब आप फॉर्म को फिलअप करेंगे तो आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे जो है कि आपका इसका ज़रूरत पड़ने वाला है, क्योंकि वहाँ पे फॉर्म फिलअप करते समय आप लोग को जो है कि डोमिसाइल नंबर जो होता है, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट नंबर जो होता है, वहाँ पर आप लोग को जो है कि डालना पड़ेगा। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं यदि आप झारखंड के हैं। अदर स्टेट वाले हैं उन लोग के लिए क्या है, मैं आगे आप लोग को आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी मिल गया होगा। अब बात कर लेते हैं Caste Certificate के बारे में। Caste Certificate में सबसे पहले यहाँ पे हम बात करते हैं S T S C, S T और एस सी के लिए, ठीक है। एस टी एस सी के लिए यदि हम बात करें एस डी ओ लेवल का या फिर डी सी लेवल का यदि आपके पास सर्टिफिकेट है तो वह मान्य आपका होगा, यानी किसी भी डेट का हो, यानी एसडीओ लेवल और डीसी लेवल के पास का यदि आपके पास बना हुआ है Caste Certificate एसटी एससी का जो बना हुआ है सर्टिफिकेट, वह किसी भी डेट का होगा तो वह वैलिड रहेगा, यह चेंज नहीं होता है, यह आपका वैलिड है, ठीक है। और बता दें यहाँ पे एक डेट और याद रखिएगा, यदि आपके पास 25 फरवरी, ठीक है ना, 25 फरवरी 2019, ठीक है, 25 फरवरी 2019 के बाद का यदि आपके पास सीओ लेवल का है, ठीक है ना, 25 फरवरी 2019 का यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वह भी चलेगा। इस डेट से लेकर अब तक यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो एस टी एस सी वालों का भी सर्टिफिकेट चलेगा, लेकिन इससे पहले का जो होगा सीओ लेवल का नहीं चलेगा। इससे पहले का सीओ लेवल नहीं चलेगा। एस डी ओ और डी सी के पास का हो तो वह चलेगा, वह मान्य आपका होगा। तो सीओ लेवल का ये डेट याद रखिएगा, आप वहाँ पे डेट लिखा हुआ रहता है इशू डेट, आप उसे ध्यान से देख लीजिएगा, एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एस टी एस सी का जो सर्टिफिकेट है उसके बारे में भी आप लोग को मालूम चल गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं ओबीसी का, ठीक है। ओबीसी का यदि बात करें तो इसमें आप लोग को मालूम होगा फ्रेंड्स, ओबीसी में दो कैटेगरी यानी कि बी सी वन और एक होते हैं बी सी टू, ठीक है, B C one and B C two. तो यहाँ पे हम बात करें फ्रेंड्स, यदि आपका जो डेट यहाँ पे हम मेंशन कर रहे हैं उनतीस अगस्त 2012, ठीक है, 29 अगस्त 2012 इस डेट से लेकर इस डेट से पहले का यदि आपके पास किसी भी अथॉरिटी का है तो वह आपका जो कि मान्य नहीं होगा, ठीक है। बी सी वन और बी सी टू वाले के लिए बोल रहे हैं, किसी भी अथॉरिटी के पास का यदि इस डेट से पहले का है तो वह आपका वैलिड नहीं होगा। लेकिन इस डेट से लेकर के आगे तक यानी कि अब तक यदि आपके पास एस डी ओ या फिर डी सी लेवल के पास का है यानी डी सी के पास का हो तो ये दोनों स्तर से यदि आपका बना हुआ है तो वह आपका वैलिड होगा, ठीक है। और यदि आपके पास 25 फरवरी 2019 से या इसके बाद से यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वो आपका वैलिड होगा, ठीक है। ये डेट याद रखिएगा, 25 फरवरी 2019 से लेकर के अब तक यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वो आपका वैलिड होगा, लेकिन इससे पहले यदि आपके पास सीओ लेवल का है तो वैलिड नहीं होगा, ठीक है ना। किस लेवल का, एसडीओ और डीसी लेवल का, ये दोनों डेट देख रहे हैं, ये दोनों डेट के बीच में जो कि एसडीओ और डीसी लेवल का यदि सर्टिफिकेट होगा तो वो भी मान्य होगा। बीच में पूछेंगे कि 2013 का, 14 का, 15 का एसडीओ डीसी का मान्य है कि नहीं है, तो आप लोग को बता दें कि इन दोनों के बीच में ही वह डेट आएगा तो वह जो कि एसडीओ और डीसी लेवल का होगा तो वैलिड होगा, लेकिन इस डेट से पहले किसी भी स्तर से बना हुआ रहेगा वह आपका मान्य नहीं होगा, ठीक है। आप इस दोनों डेट को याद रखना है कि इस डेट से पहले का यदि आपके पास होगा तो इस डेट से पहले का कहीं से भी वैलिड नहीं होगा, और इस डेट के बाद से जो कि आपका सीओ लेवल का वैलिड होगा। और यहाँ से लेकर के अब तक ना, आज तक यदि बात करते हैं, यदि आपके पास एसडीओ या डीसी लेवल का भी होगा तो वो आपका वैलिड होगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप लोगों को एस टी एस सी और क्या है कि एस टी एस सी हो गया, उसके बाद ओबीसी सर्टिफिकेट के बारे में मालूम चल गया होगा। ओबीसी सर्टिफिकेट के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। नोटिफिकेशन जो जारी किया गया था उसमें बताया गया था कि जो भी गैर क्रीमी लेयर में आते हैं, यानी कि जो नॉन क्रीमी लेयर में से बिलोंग करते हैं, तो वहाँ पे उन लोगों को क्या करना है फ्रेंड्स कि उनका जो जाति प्रमाण पत्र की यदि वैलिडिटी यानी कि जो वैधता यदि समाप्त हो जाता है तो वह घोषणा पत्र देना होगा।
और स्व घोषणा पत्र जो है कि नोटिफिकेशन जो है उसमें प्रपत्र पाँच में है, उसी प्रपत्र में जो है कि आप लोग को देना, उसी परिशिष्ट जो पाँच है उसी के अकॉर्डिंग देना है। यहाँ पे आप देखिएगा परिशिष्ट पाँच आपको दिख रहा है, इसी में जो है कि आप लोग को स्व घोषणा पत्र जो है कि आप लोगों को देना है, ठीक है। यहाँ पे ओबीसी वालों के लिए केवल है, ठीक, जो जो कि नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं, ठीक है। और जो क्रीमी लेयर में आते हैं उन लोगों को देना जरूरी नहीं है, यहाँ पे आप लोग को मालूम चल गया होगा।
एक पॉइंट को आप याद रखिएगा फ्रेंड, जो भी आपका सर्टिफिकेट बना हुआ होगा Caste Certificate, वह जो है कि शैक्षणिक कार्य के लिए या फिर जो सेना में भर्ती के लिए जो बना हुआ होता है वह यहाँ पे मान्य नहीं होगा, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा।
अब यहाँ पे बात कर लेते हैं फ्रेंड्स ई डब्ल्यू एस वालों के लिए। ई डब्ल्यू एस वालों की यदि बात करें तो आप डेट याद रखिएगा, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, मेंशन कर रहा हूँ 25 फरवरी 2019, 25 फरवरी 2019। इसके बाद का यदि आपके पास सी ओ लेवल का है या फिर एस डी ओ लेवल का है या फिर डी सी लेवल का है, किसी भी अथॉरिटी का है, तो आपका जो कि वैलिड होगा। इस डेट या, को याद रखिएगा 25 फरवरी 2019, इससे पहले का वैलिड नहीं होगा। लेकिन इस डेट के बाद का यदि आपके पास होगा तो वैलिड होगा। लेकिन फ्रेंड्स उसमें आप लोग को वैलिडिटी एक्सपायर का डेट चेक करना होगा। आपका जो वैलिडिटी डेट का जो है, मतलब जो एक्सपायर का जो डेट है वो अब तक है कि नहीं है। यदि आपका एक्सपायर कर गया होगा, जो वैलिडेशन डेट होता है यदि आपका एक्सपायर कर गया होगा तो आपको जो कि नया बनवाना होगा, नया बनवाना होगा, क्योंकि यहाँ पे जो है कि जो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट होता है उसका केवल एक साल ही जो होता है, ठीक है ना, एक साल का वैलिडिटी रहता है। उसमें देखिएगा वित्तीय वर्ष जो लिखा हुआ रहता है एक वित्तीय वर्ष के लिए रहता है, और जब डेट समाप्त हो जाता है तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट जो कि नया बनवाना होता है। जबकि ओ बी, ओ बी सी में है कि केवल स्व घोषणा पत्र देना है। आपका सर्टिफिकेट यदि सर्टिफिकेट का वैलिडिटी समाप्त हो गया होगा तो उसमें केवल स्व घोषणा पत्र देना है, लेकिन ई डब्ल्यू एस वालों के लिए जो है कि नया बनवाना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को स्थानीय निवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र ऑल कैटेगरी वालों के लिए जो है कि यहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा। फिर भी कोई डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, आपका डाउट जो है कि वहाँ पर क्लियर कर दिया जाएगा। फ्रेंड्स इसका जब ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएगा, इसका जब ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे तो उसके लिए मैं एक अलग सी वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा जब इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू होगा। ये किस प्रकार से जो कि आप लोग को ऑनलाइन आवेदन करना है, तो चैनल के साथ आप बने रहिएगा फ्रेंड्स। जो भी अपडेट्स आएगा उसका वीडियो जो है कि आपको हमारे चैनल पर जो है कि अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो चैनल के साथ बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे जो भी इस तरह का वीडियो जाए उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए फ्रेंड्स, और कोई सुझाव होगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखिए, अपना डाउट भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय झारखंड।